गोपालगंज एक अजूबा जिला है और यहां कब क्या हो जाए किसी को पता नहीं चलता है। और इसके बाद अगर राजनीतिक तौर पर आप गोपालगंज को जानना चाहते हैं तो जो अब आपने स्क्रीन पर देख रहे हैं उसी चीज को हम आपको पढ़कर सुना रहे हैं। अमित शाह के Twitter अकाउंट से ट्वीट हुआ है कि बिहार प्रदेश उपाध्यक्ष सुधर जाएं, वरना हमें गोपालगंज की धरती पर उतरना पड़ेगा, जो आपके सेहत के लिए ठीक नहीं होगा। और हां, माननीय विधायक राम प्रवेश जी, आप भी जरा बर्दाश्त का गोली खाइए महाराज। और इसके नीचे बैकुंठपुर के पूर्व विधायक मिथिलेश तिवारी का जवाब भी है, वो भी पढ़ के सुना रहे हैं और आप अपने स्क्रीन पर देख भी रहे होंगे। मिथिलेश जी लिखते हैं कि मोटा भाई मत आइए, बैकुंठपुर के बाद गोपालगंज भाजपा को भी अब हम दक्षिण लगा दिए हैं, बाकी आपकी खिदमत में दिल्ली आवास पर हम हाजिर हो जाएंगे। उसके बाद एक और स्क्रीन पर आपकी तस्वीर चल रही है, देखिए मिथिलेश कुमार तिवारी जो बैकुंठपुर के पूर्व विधायक रह चुके हैं, उनके Twitter अकाउंट से ट्वीट किया गया है, लिखा गया है सूचना, बैकुंठपुर भाजपा को डुबा दिया, अब गोपालगंज भाजपा को खत्म कर दूं, इसके बाद जल्द ही राजनीतिक जीवन से संन्यास ले लूंगा, जिंदगी गुजर हो जाए उतना पैसा मैंने बना लिया है। अब नमस्कार, मेरा नाम prashant rai है। हम आपको बहुत क्लियरली और साफ साफ बता रहे हैं कि जो अमित शाह का और मिथिलेश कुमार तिवारी का ट्वीट था ये बिल्कुल फेक था, मॉर्फ था। गोपालगंज के कुछ लड़कों ने इसको मजाक के लिए बनाया था और इसी को लेकर गोपालगंज की राजनीति अभी अपने चरम पर पहुंच चुकी है। अब एकदम खूब ध्यान से सुनिएगा, राम प्रवेश जी का जिसका नाम लिखा हुआ है अमित शाह के फेक ट्वीट में, वो राम प्रवेश जी गोपालगंज के बरौली से विधायक हैं। उनका जात है राजपूत। जात बताने के लिए बहुत माफी, लेकिन जात अगर नहीं बताएंगे तो कहानी समझ में नहीं आएगा। मिथिलेश तिवारी जी के नाम से आप समझ सकते हैं मिथिलेश जी कौन से कास्ट के हैं। अब यहां खेल चल रहा है, खेल इस बात का कि कभी राम प्रवेश जी मिथिलेश जी पर टिप्पणी कर देते हैं कि वो चपरासी के बेटे हैं और आज इतना अकूत धन बना लिए हैं। उसके बाद मिथिलेश कुमार तिवारी के पक्ष के जो लोग हैं वो टिप्पणी करते हैं कि आप किसके बेटे हैं हमको भी मालूम है। और उसके बाद इन सब खेलों के बीच आता है मॉर्फ ट्वीट, यानी कि फेक ट्वीट बनाते हैं गोपालगंज के कुछ लड़के और उसको सोशल मीडिया पर वायरल करते हैं। और उसके बाद क्या होता है कि मोहम्मदपुर, गोपालगंज का मोहम्मदपुर में दो लड़के विकी सिंह और प्रवीण सिंह को पकड़ा जाता है। प्रवीण सिंह फरार हो जाते हैं, लेकिन विकी सिंह को लमसम 22 घंटे तक हवालत में, मोहम्मदपुर थाना में हवालात में रखा जाता है और उसके बाद उस लड़के को छोड़ा जाता है। अब हुआ क्या है, मिथिलेश कुमार तिवारी जी जो बैकुंठपुर के पूर्व विधायक रह चुके हैं, वो भाई साहब जाते हैं और प्राथमिकी दर्ज करवाते हैं कि अमित शाह जी जो इस देश के गृह मंत्री हैं और मेरे खिलाफ षड्यंत्र रचा जा रहा है और morph tweet, fake tweet post किया जा रहा है सोशल मीडिया पर, जिससे जनता में गलत संदेश जा रहा है। उसके बाद विकी सिंह को पुलिस वाले गिरफ्तार करते हैं और उसके बाद मंजीत सिंह जाते हैं और विकी सिंह को छुड़वा कर लाते हैं। अब मंजीत सिंह कौन है? मंजीत सिंह भी बैकुंठपुर के पूर्व विधायक रह चुके हैं और भाई साहब भी जात से राजपूत है। हमको एक खबर बताते वक्त खूब हंसी आ रहा है, इसीलिए कि जिस गोपालगंज में पांच फैक्ट्री हुआ करता था जो बंद हो गया, वहां के लोगों को रोजगार नहीं मिल रहा है। इन सब बातों के अलावा हम आपको ये बता रहे हैं कि कौन कौन से जात का है और इस जात में क्या खेला चल रहा है। बाकी अपडेट ये है कि जो फरार बाबू हैं प्रवीण बाबू, उनको पुलिस खोज रही है और मिथिलेश कुमार तिवारी जी इस बात का दावा कर रहे हैं कि जब मिथिलेश जी ने उन लड़कों को फोन किया ये समझाने के लिए कि तुम लोगों ने गलत काम किया है, तो उस, उन लड़कों ने मिथिलेश जी को धमकी दे दी। मतलब विकी सिंह जिसका उम्र मुश्किल से 25-26 साल होगा, वो एक भाजपा के उपाध्यक्ष, प्रदेश उपाध्यक्ष को धमकी दे दे रहा है कि देखिए आपको हम छोड़ेंगे नहीं, ऐसा मिथिलेश तिवारी जी का कहना है। और अभी ये खबर खूब चल रहा है, गोपालगंज के लड़के जो प्रवीण और विकी हैं जिनका नाम सामने आया है, उन लोगों ने वो ट्वीट खुद से बनाया है कि नहीं इसकी पुष्टि नहीं हो पाई है, लेकिन पुलिस वालों ने जब उनको थाने में बिठा के रखा तो हम एक बार के लिए मान लेते हैं कि उन लोगों ने ऐसा हो सकता है ट्वीट बनाया भी हो। अपडेट ये है कि राम प्रवेश राय, मंजीत कुमार सिंह, इन सारे राजपूत नेताओं का एक अपना गुट बना हुआ है। मिथिलेश तिवारी जी अपना एक गुट बनाए हुए हैं और इस बात पर चर्चा जोरों पर है कि देखिए भाजपा को कौन समर्थन करता है। और उसके बाद कुछ फेक ट्वीट में ऐसा लिख दिया गया कि देखिए बैकुंठपुर के भाजपा को हम खत्म कर दिए हैं, थोड़ा सा वक्त मिलेगा तो गोपालगंज भाजपा को भी सत्यानाश करेंगे और उसके बाद राजनीति से हम संन्यास ले लेंगे। ऐसा फेक ट्वीट जो भी बनाया है उसका डेफिनेटली गलती है, उसको ऐसा नहीं बनाना चाहिए। लेकिन मिथिलेश कुमार तिवारी जी जो एक विधानसभा के रिप्रेजेंटेटिव रह चुके हैं और अभी प्रदेश भाजपा के उपाध्यक्ष हैं, उनको ऐसे किसी बच्चे को जेल भिजवाना कहीं से भी शोभा नहीं देता है। हम जात पात की राजनीति से ऊपर उठने का दावा करते हैं, हम दम भरते हैं हमेशा कि हम कभी जात की बात नहीं करेंगे, लेकिन सोचिए कि एक पार्टी का प्रदेश उपाध्यक्ष और एक पार्टी का विधायक, खास बात क्या है, दोनों भाजपा के हैं। इस बात पर गौर करिएगा कि मिथिलेश कुमार तिवारी भी भाजपा के हैं और रामप्रवेश राय भी भाजपा के हैं। इन दोनों आदमी की लड़ाई के बीच पिस रहा है गोपालगंज का विकास, पिस रहे हैं वो लड़के जो थोड़ा मजाक में मीम मटेरियल कुछ शेयर कर दे रहे हैं, और पिस रहा है वो राजनीति का आइडियोलॉजी जिसके हिसाब से कहा जाता है कि हम जात पात का जिक्र नहीं करेंगे। गोपालगंज से आए दिन ऐसी खबरें आती रहती हैं। कभी आप सुनते हैं कि पनीर के लिए कोई किसी का सर फोड़ दिया, तो कभी आप सुनते होंगे कि शादी में गया तो कुर्सी नहीं दिया तो उसका पैर तोड़ दिया, और अब हद हो जाता है तो आप सुनते हैं कि मछली के मूड़ा के लिए भी कत्ल हो जाता है। ये गोपालगंज है, वही गोपालगंज जहां का चीनी मिल बंद हो गया है, वही गोपालगंज जहां के चीनी मिल में ब्लास्ट हुआ था, लोग मर गए लेकिन उस पर कुछ नहीं हुआ, वही गोपालगंज जहां पर बेल्ट बनता था लेदर का, वहां नहीं बनता है, वही गोपालगंज जहां का इतिहास बहुत संपन्न था, वहां किसान अच्छे से कमा रहे थे, लेकिन आज फसल के नाम पे बर्बादी है, खाद नहीं मिल रहा है, रोजगार के नाम पर कुछ भी नहीं है। लेकिन हम और आप इस बात के डिस्कशन में लगे हुए हैं कि मिथिलेश कुमार तिवारी जी और राम प्रवेश राय जी का क्या करना है। हम इस डिस्कशन में लगे हुए हैं कि कौन मॉर्फ ट्वीट कर दिया, कौन फोटो गंदा गंदा बना दिया, और हम इस बात में लगे हुए हैं कि ट्वीट आपने फेक कैसे कर दिया, और मिथिलेश तिवारी जी ने जाकर ये कंप्लेन कर दिया कि उन लड़कों ने उनको धमकी दी है। अब ऐसी खबरों को आप सुनिए और सोचिए कि बिहार कितना आगे जा रहा है। बाकी आप जनता जंक्शन देख रहे थे, इस पर अन्य कोई अपडेट आएगा तो आपको हम बताएंगे। मिथिलेश जी का भी पक्ष लेने का प्रयास करेंगे और विकी का भी पक्ष लेने का प्रयास करेंगे। इस पर कोई भी अपडेट आएगा तो आपको इत्तला करेंगे। मेरा नाम prashant rai है, आप जनता जंक्शन देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।